हो रहा है कि जीवन के चार पढ़ाओ जीवन के चार उद्देश धर बर काम मोक्ष आखरी उद्देश जीवन का मोक्ष की प्राप्ति और मोक्ष कैसे मिलता है आपको ये बड़ी गलत फैमी हो सकती है मोक्ष के बारे में कि हिमाले में जाओ तो मोक्ष मिलेगा सादू सम्यास अरे भया बोक्ष का रास्ता वेदों में और उतने शदों में बताया गया कि जो ज्यती अपने दुखों को दूर करता है और दुख मैंने गए हैं तीर दैहिक, दैविक और भौतिक देहिक दुख्मा ने शरीर का दुख बीमारियां देहिक दुख्मा ने भवान का दिया हुआ तो देहिक देविक और भौतिक भौतिक दुखमाने गरीवी बुक्मरी तो जो गेती अपने दुखों को दूर करता है फिर दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगता है मोख्ष उसी को होता है मोख्ष जाने का एक मात्र रास्ता है तो आप पहले प्राणयाम सीफो, आपने अपने दुखदूर कर लिए, अब आप दूसरों के दुखदूर करने के काम में लग जाओ, तो मोख्ष आपको हो जाएगा, तो मैं इसलिए आपके पास आया, मुझे भोख्ष जाना है, मुझे लोग सभा में नहीं जाना, है, अब इसका रास्ता तो यही है, कि मैं पहले मेरे दुख दूर करूँ, वो मैंने कर लिए, मुझे अभी कोड़ी दुख नहीं है, ना दैहिक न दैविक न भोखे, शरीर मेरा एकदम स्वस्त है, आप मेरी नाडी नाप देख लो, मेरा बीपी चेक कर लो, मेरी शुगर चेक कर लो, सब सामाने हैं, सब अच्छा है, और बीसी साल से बीमार नहीं पढ़ाँ, एक दिन भी हॉस्पिटल नहीं बरती हुआ, वी साल हो रहे हैं, और शाहिद अब यह बीसी ओ साल तक बीमार नहीं पढ़ाँगा, क्योंकि वाद उत्तकफ तीनों संत्रियत हैं मेरे, तो मेरे दुख तो मैंने दूर करें, अब मैं चाहता हूँ, कि मेरे निमित्त से आपके भी दुख दूर हो जाएं, इसलिए छपरा आया, और आपके दुख अगर दूर हो पाएं मेरे निमित्त से, तो मेरे मुक्ष की सीट पक्की है, जनम लेना, मरना, जनम लेना, मरना बहुत हो गया, आप नहीं करना, यह आखरी जीवन हो, ऐसी मेरी ईश्वर से प्रातना है, इसके बाद पैदा ना होना पड़े, तो एकी रास्ता है, स्वर्ग जाओं, मुक्ष जाओं, और वो रास्ता आपके घर से गुजरता है, इसलि स्वर्ग मेरे सीट चाहिए, और वो तम मिलेगी, जब आप स्वस्थ हो जाओं, मिनित मैं बनूं, स्वस्थ हाँ, तो आप मेरी गात मान लो, यह प्राराया, चुरू कर दो, जब आप स्वस्थ हो जाओगे, तो मेरी एप्लिकेशन में भेज दोंगा बलवाकि के पास, और तो वो स्विक्रप्ध हो जाएगा अब मैं मुक्ष पहुंच गया फिर आप भी आजाना मेरे पीछे-पीछे आप किसी और को सिखा देगे और वो स्वस्थ हो गया तो आप किसी पक्षी हो गई और हम सब स्वर्ग में यह कठे होंगे वही मिलें गए और सुना है कि स्वर्ग मैं कुछ काम धाम नहीं होता तो क्या करेंगे क्या वहां भी योग कख्षाई लगाएंगे सब को करना यह उन सखाईगे मैंने आप से मजाग में गंभीर बात की है कि आप सुखी हो जाओं मैं तो सुखी हो झाओं आप फिर किसी और को सुखी बना दो बस यही सिलसला चलता रहे तो सारा भारत सुखी हो जाए और भारत सुखी हुआ तबी हम ये कहपाएंगे सर्वे गवंतू शुकिने सर्वे संटु निरामया सर्वे भग्रान पश्यम्तू मां का सुद्ध भाता में ये इतनी उूंची बात सिर्फ भारत कह सकता मैंने नहीं सुखी भारतिय संस्कृति और सब्धिता का ये उच्चतम शिखर है जब ये कहा गया सर्वे भवंत सुखने सर्वे संत निरामया सब सुखी हो जाएंगा सर्वे भवंत सुखने सब सुखी हो सर्वे संत निरामया मने सब निरोगी हो सर्वे भद्राण पश्यंतु माने सब के चहरे प्रसंद का से खिने हुए हूँ आनंद से बढ़े हुए हूँ मा कर्षित्व भावबे किसी को कोई दुखी ही ना ये भारत में कहा सारी दुनिया के सामने हम तो इसी संस्कृति और इसी सब्विता के पुजारी हैं ये जीवन में उतर जाए ये पुस्तकों तक सीमित न रहे व्याख्यानों तक सीमित न रहे ये जीवन में उतर जाए सर्वे भवंत सुखने इसी के लिए हमारा ये प्रयास है भारत स्वाविमान सर्वे भवंत सुखने को हर व्यक्ति के जीवन में उतार दोना इसी प्रयास का नाम है भारत स्वाविमाद